हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Fashion study में आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। यहाँ पे मैं आप लोगों को एक ज़रूरी सूचना बताना चाहती हूँ, जो कि इस टाइम में स्टूडेंट बहुत ज़्यादा परेशान है अपने काउंसलिंग को लेके। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे जिन्होंने cits का फर्स्ट टाइम एग्जाम दिया है, उनको कुछ भी समझ में नहीं आना कौन सा काम किस तरीके से होना है। अब देखिए यहाँ पे बात किया जाए, आप लोगों का 8 जुलाई को क्या हुआ, सीबीटी एग्जाम ख़त्म हो गया, आपका रिजल्ट भी पब्लिश हो गया। अब आगे का जो प्रोसेस होने वाला है वो क्या प्रोसेस होने वाला, आप लोगों का काउंसलिंग का प्रोसेस होने वाला है। काउंसलिंग आपका स्टार्ट है 22 साल से, मतलब 22 जुलाई से आप लोगों का फर्स्ट काउंसलिंग स्टार्ट है। अब देखिए जो फर्स्ट काउंसलिंग होगा आपका, फिर सेकंड होगा, थर्ड होगा, किस हिसाब से क्या चीज़ होगा वो छोटी-छोटी वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को बताती रहूँगी। आप लोगों को इसमें परेशान होने वाली कोई भी बात नहीं है। अब देखिए यहाँ पे एक पोर्टल पे आप लोगों को पूरी की पूरी लिस्ट दी जाएगी। उस लिस्ट में लिखा होगा आप लोगों का फर्स्ट काउंसलिंग कब होगा, सेकंड काउंसलिंग, थर्ड काउंसलिंग, हर एक चीज़, ट्रांसफ़र राउंड कब होगा, हर एक चीज़ आप लोगों को दी जाएगी। लेकिन फिर भी पिछले साल के मुकाबले में आप लोगों को थोड़ी सी चीज़ें समझा देती हूँ। पिछले साल की कुछ चीज़ें हैं मेरे पास में। देखिए इस साल तो अभी पोर्टल पर ऐसा कुछ भी नहीं आया है। पिछले साल की जो चीज़ें हैं उसके अकॉर्डिंग मैं थोड़ी सी चीज़ें आप लोगों की नॉलेज में डाल दूँ, जिससे कि आप लोग पहले से हर एक चीज़ थोड़ा थोड़ा सोचे समझे रहेंगे, जिससे कि लास्ट टाइम में आप हड़बड़ाए ना, ऐसा ना हो कि आप कोई ना कोई लास्ट में जाके एकदम से परेशान होकर मिस्टेक कर दे। जब तक आप लोगों का आता है 22 तारीख से काउंसलिंग स्टार्ट होता है, तब तक आप लोग हर एक चीज़ समझे रहिए। 21 तारीख हो सकता है कर पोर्टल पे पूरी की पूरी लिस्ट दे दे, अगर नहीं देता है तो परसों तक तो आप लोगों को ज़रूर के ज़रूर अपलोड हो जाएगा कोई ना कोई लिस्ट कि आप लोगों का कब फीस पेमेंट करना है एक हज़ार रुपये, कब फर्स्ट काउंसलिंग, सेकंड काउंसलिंग, कब आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जाना, हर एक चीज़। चलिए यहाँ पे छोटी-छोटी चीज़ों के माध्यम से मैं आप लोगों को थोड़ी बहुत जानकारी दे देती हूँ कि किस अनुसार क्या चीज़ें कब और कैसे होती हैं और क्या क्या प्रोसेस रहता है, कैसा पेज आप लोगों के सामने खुल के आता है, हर एक चीज़ मैं आप लोगों को बता देती हूँ। चलिए यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाती हूँ, ये जो है ये लास्ट ईयर का है, मतलब कि सेशन 22 और 23 का, ये वेबसाइट का है, ठीक है। वेबसाइट पे इसी तरीके से आप लोगों के वेबसाइट पे भी आ जाएगा पूरा का पूरा, ये पूरा का पूरा शेड्यूल कैसे कैसे क्या क्या काम होना है, एक एक चीज़ आप लोगों को बहुत ही जल्दी वेबसाइट पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे सिर्फ ये समझाने के लिए पिछले साल का मैं इसलिए लेके आई हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पे लिखा हुआ merit list display on NIMI portal. देखिए यहाँ पे मेरिट लिस्ट डिस्प्ले हो जाती है निमी पोर्टल पे। फिर आपका फर्स्ट प्लेस काउंसलिंग, ये लास्ट ईयर का फर्स्ट प्लेस काउंसलिंग। देखिए फर्स्ट प्लेस काउंसलिंग यहाँ पे 12/8/2022 से 20/8/2022 तक हो रहा था, ठीक है। ये फर्स्ट प्लेस काउंसलिंग और आपका कब से है, आपका 22 तारीख से है, जो कि आप लोगों के पोर्टल पर अभी ऐसा कुछ भी नहीं आया है, वेबसाइट पे ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन आप लोगों को बहुत ही जल्दी उम्मीद है कि कल 21 तारीख है, कल आप लोगों को देखने को ये सारी की सारी चीज़ें लिस्ट मिल जाएगी। अगर कल नहीं मिली तो परसों तक तो बिल्कुल फाइनल है कि आप लोगों को मिल जाएगा। फिर देखिए आप लोगों को यहाँ documents verification in nearest NSTI, फिर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा।
जो आपके पास का एनएसटीआई है, ठीक है, आपके पास का चाहे गर्ल्स का हो चाहे जो है बॉयज़ का हो, कोई भी एनएसटीआई है, आप वहाँ पे जाके अपना डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाएंगे, सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स लेके जाएंगे, आपके पास का होना चाहिए, ठीक है। ये सारे काम आपके ऑनलाइन होंगे, ठीक है, लेकिन आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए आपको अपने पास के जो है नियरेस्ट एनएसटीआई में, आपके पास के एनएसटीआई में आपको जाना पड़ेगा। अब देखिए, मान लीजिएगा सपोज that कोई स्टूडेंट है, उसको इलाहाबाद कॉलेज मिल गया, ठीक है। इलाहाबाद कॉलेज मिलने के बाद में उसका जो पास का कॉलेज है, सबसे पास का कॉलेज वो इलाहाबाद ही है, तो इलाहाबाद है तो वो इलाहाबाद में ही चला जाएगा। और अगर कोई इलाहाबाद का स्टूडेंट है और उसको सपोज that college मिल गया इंदौर, तो वो क्या करेगा, वो इंदौर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए नहीं जाएगा, वो क्या करेगा, इलाहाबाद उसका पास पड़ रहा, कानपुर पास पड़ रहा, जो भी उसका पास पड़ रहा है, ठीक है, वो वहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा लेगा। फिर देखिए इसके बाद आता है ट्रांसफ़र राउंड। किसी किसी को क्या होता है, मनचाहा कॉलेज नहीं मिलता तो वो चाहते हैं ट्रांसफ़र राउंड के लिए, तो ट्रांसफ़र राउंड आएगा। Result for transfer round and merit list generation for second round. देखिए यहाँ पे क्या होगा, जो रिजल्ट ट्रांसफ़र राउंड का रिजल्ट भी आप लोगों का जनरेट हुआ है, काउंसलिंग है, स्पोर्ट एडमिशन है, मेरिट लिस्ट के अकॉर्डिंग निमी के। फिर यहाँ पे फिर नेक्स्ट प्रोसेस गया है documents verification in nearest NSTI। फिर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नियरेस्ट एनएसटीआई में, वॉक एंड एडमिशन है, स्टार्ट ऑफ एकेडमिक सेशन, पूरा का पूरा इसी तरीके से आप लोगों को क्या मिलेगा, सारा का सारा शेड्यूल आप लोगों को वेबसाइट पे मिलेगा। जल्दी ही आप लोगों का वेबसाइट पे अपलोड हो जाएगा ये, ठीक है। इसी के अकॉर्डिंग आप लोगों का सारा काम होगा। देखिए कुछ न कुछ इसमें जैसे ये लिस्ट दी हुई है ना, इसके अकॉर्डिंग कुछ ना कुछ चेंजेस रहता है। जैसे कि मान लीजिए इससे पहले के सालों की बात की जाए, बाईस तेईस सेशन से पहले की बात की जाए, तो आपका फर्स्ट काउंसलिंग होता था, उसके बाद ट्रांसफ़र राउंड, फिर सेकंड काउंसलिंग, फिर ट्रांसफ़र राउंड, फिर थर्ड काउंसलिंग, फिर ट्रांसफ़र राउंड। तो देखिए ट्रांसफ़र राउंड तीनों काउंसलिंग के बाद में मिलता था, लेकिन लास्ट ईयर क्या हुआ, थोड़ा सा प्रोसेस में चेंजेस कर दिया गया, ठीक है। तो देखिए इस बार क्या प्रोसेस आता है, जो भी प्रोसेस आएगा आप लोगों को मैं वीडियो के माध्यम से सूचित करती रहूँगी। बस कंटिन्यू चैनल पर बने रहिए, आप लोगों को हर एक छोटी बड़ी अपडेट यहाँ से मिलती रहेगी। अब चलिए दिखाती हूँ मैं आप लोगों को, आप लोगों को जब कॉलेज चॉइस करने के लिए आएगा वो किस तरीके का आएगा, ठीक है। बस थोड़ा सा आइडिया ले लीजिए, बाकी जब आएगा तो वो तो सारा मैं वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताऊंगी। बस थोड़ा सा आप लोग जाने रहिए, समझे रहिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट परेशान हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट फर्स्ट टाइम cits का एग्जाम दिए हैं तो उनको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि आगे का प्रोसेस किस हिसाब से रहेगा, क्या करना रहेगा, ठीक है। थोड़ा सा समझे रहिए, बाकी मैं वीडियो के माध्यम से बताती रहूँगी आप लोगों को। देखिए आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आप लोगों को पांच कॉलेज चॉइस करने के लिए मिलेंगे, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं selection choice first, selection choice second, फिर सिलेक्ट चॉइस थर्ड, फिर है फोर्थ, फिफ्थ, इस तरीके से आप यहाँ पे कॉलेज का नाम डालेंगे, ठीक है। आ, आपका जो ट्रेड है यहाँ पे आपका ट्रेड रहेगा ही कि जो भी ट्रेड है आप लोगों का।
और देखिए इस तरीके से आपको जो भी अपना चॉइस चाहिए होगा, फर्स्ट नंबर पे जो कॉलेज चाहिए, सेकंड नंबर पे जो कॉलेज चाहिए, थर्ड नंबर पे, फोर्थ नंबर पे, फिफ्थ नंबर पे, उस अकॉर्डिंग क्या करेंगे आप यहाँ पे कॉलेज का नाम फिलअप करेंगे। अगर आप देख रहे हैं कि आपको जैसे मान लीजिए दो दिन का टाइम दिया हुआ है काउंसलिंग के लिए, अगर दो दिन में आपको समझ में आता नहीं हमने गलत कॉलेज चॉइस कर लिया, तो वेबसाइट बंद होने से पहले आप लोग अपनी चॉइस को चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से अब यहाँ पे कुछ स्टूडेंट का जो है क्वेश्चन है कि हमारा तो जो है हमारे ट्रेड का कॉलेज तीन ही कॉलेज है, दो ही कॉलेज है। तो देखिए अगर आपका दो ही कॉलेज है, तीन ही कॉलेज है, तो आप दो या तीन ही कॉलेज यहाँ पे भरेंगे। लेकिन जिसकी ट्रेड के पाँच कॉलेज अवेलेबल हैं वो पाँच के पाँच कॉलेज को भरेंगे यहाँ पे। देखिए कभी-कभी क्या होता है ना, पाँच कॉलेज सिलेक्ट करवा लेते हैं, कभी-कभी क्या होता है चार कॉलेज भी सिलेक्ट करवा लेते हैं। तो देखिए जैसा भी अपडेट आएगा इस बार, क्योंकि ये तो लास्ट ईयर का है, देखिए मैं कोई फेक वीडियो नहीं बनाती हूँ, मैं बता दे रही क्लियर कि ये लास्ट ईयर का है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को समझा रही हूँ। और इस साल क्या रहेगा प्रोसेस, कैसा जो है पोर्टल पर आएगा, वो कंटिन्यू मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताती रहूँगी कि चार कॉलेज इस साल चॉइस करना है कि पांच कॉलेज चॉइस करना है। ये लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग मैं बता रही हूँ। तो पांच कॉलेज आया था चॉइस करने के लिए, तो पांच कॉलेज चॉइस करेंगे। फिर यहाँ सबमिट का बटन है, यहाँ पे सबमिट कर देंगे आप लोग, ठीक है। अब चलिए दिखाती हूँ मैं आप लोगों को कि जैसे ही आप कॉलेज चॉइस कर लेंगे, जब आपका पूरा का पूरा प्रोसेस ख़त्म हो जाएगा तो किस तरीके का पेज आप लोगों के सामने आता है कि आपको कॉलेज मिल गया। देखिए जैसे ही आप लोगों को कॉलेज मिलेगा, आप लोगों के सामने इस तरीके का कुछ पेज आ जाएगा। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ ना, you got allot a seat at N S T I W Patna of your choice second for trade fashion design and technology. देखिए यहाँ पे क्या है, आपको फैशन डिज़ाइन एंड टेक्नोलॉजी जिसका भी है ये है उसकी बात कर रही हूँ मैं। आप लोगों को जो कॉलेज मिलेगा आप लोगों को यहाँ वो लिख के आएगा, ठीक है। जो भी आपका ट्रेड है, आपको जहाँ से जो कॉलेज मिला है वो इस तरीके से आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउनमेंट, डाउनलोड, अलॉटमेंट, एनक्लोजमेंट। देखिए यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, इस पेज को डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरीके से आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे भी एक पेज है आप लोगों के सामने। देखिए यहाँ पे भी है you got allotted a seat at Lucknow I T O T government of Uttar Pradesh, ठीक है, of choice first swimming technology. देखिए यहाँ पे आप जो है ये ज़रूरी नहीं कि आप N S T I choice करें, आपकी इच्छा है I T O T में एडमिशन लेने का, ठीक है, आप I T O T choice करिए, आप N S T I choice करिए, मान्यता दोनों की बराबर है, ठीक है। मैं बस फीस का थोड़ा सा डिफरेंस आता है, मान्यता सब बराबर है, ठीक है। आप चाहे तो दो तीन एन एस टी I भी चॉइस कर सकते हैं, एक दो I T O T भी उसके साथ में चॉइस कर सकते हैं, आपकी चॉइस के ऊपर है, ठीक है। तो जैसे ही आप लोगों का जो भी कॉलेज मिलेगा इस हिसाब से आप क्या कर, आपका क्या आएगा, इस हिसाब से पेज आएगा। इसका भी प्रिंट आउट आपको निकलवाना ज़रूरी होगा, जो कि डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के टाइमिंग में आपको लगेगा। और देख सकते हैं यहाँ से क्या कर सकते हैं, आप डाउनलोड कर सकते हैं, इस पेज को डाउनलोड करके इसका प्रिंट आउट निकलवा लीजिए।
अगर फिर भी कोई आप लोगों का डाउट रह जाता है तो कमेंट करके पूछिए। और बाकी आप लोग परेशान मत होइए, पोर्टल पे कुछ आने दीजिए, मैं वीडियो के माध्यम से आप लोगों को हर एक छोटी बड़ी अपडेट देती रहूँगी। कैसे आप लोगों को जो है एक हज़ार रुपये काउंसलिंग फ़ीस पेमेंट करनी है, कैसे काउंसलिंग करना है, फर्स्ट काउंसलिंग कैसे करना, सेकंड काउंसलिंग कैसे करना, ट्रांसफ़र कैसे करवाना, हर एक चीज़ की आप लोगों को वीडियो मिलती रहेगी। कहाँ पे मेस है, कहाँ पे हॉस्टल है, किस हॉस्टल की कितनी फ़ीस है, तो आपको जो है एनएसटीआई की कितनी फ़ीस है, आपका साल भर का टोटल खर्चा कितना आएगा, हर एक अपडेट आप लोगों को यहाँ से मिलती रहेगी। बस कंटिन्यू वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगेगी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जो लोग चैनल पर पहली बार हैं, छोटी बड़ी हर एक अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी वीडियो डलते ही तुरंत के तुरंत आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए और आप लोगों की थोड़ी बहुत हेल्प हो सके। चलिए, ये उम्मीद करती हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी सबको। जल्दी ही मैं मिलती हूँ एक नई जानकारी के साथ में नई वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। Thank you.